Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। आज की क्लास होने वाली है सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाले अंग्रेजी शब्दों के ऊपर, सबसे ज्यादा बोले जाने वाले अंग्रेजी शब्दों के ऊपर। तो सबसे ज्यादा बोले जाते हैं तो आपको भी जरूर इनको बोलना चाहिए और इसी के लिए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं और पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो फटाफट से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी इंपॉर्टेंट सी क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। सीधे सीधे टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ टेलीग्राम पर, ताकि आपको वहां पर रोज की हमारी क्लासेस मिल सके और आप हमारी कोर्सेज के बारे में, ई बुक्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। इसी के साथ आज की क्लास को चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है स्लाइटली। जब हमें कहना हो थोड़ा थोड़ा या थोड़ा, कहते हैं ना कई बार बस थोड़ा सा या थोड़े थोड़ा, है ना, तो इस्तेमाल करेंगे शब्द स्लाइटली का। किसका इस्तेमाल करेंगे? देखिए कई बार क्या होता है, जब आप लर्निंग फेज में होते हैं और आप हिंदी में अगर थोड़ा थोड़ा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें लगता है कई बार कि अंग्रेजी में शायद कोई ऐसा शब्द होगा जो दो बार रिपीट होगा, but the answer is no. हमारे पास अंग्रेजी में एक शब्द है that is slightly, जिसका अर्थ हो जाता है थोड़ा थोड़ा। इसका इस्तेमाल करेंगे और इसके साथ ही इसका इस्तेमाल देखिए, मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हुआ, I was slightly surprised. मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हुआ, I was slightly surprised. आगे बढ़ते हैं, समवॉट, कुछ हद तक या कुछ ना कुछ। जब जुगाड़ वाली बात होती है, कुछ हद तक या कुछ ना कुछ करके, तो इस्तेमाल करेंगे शब्द उसके जगह पर समवॉट का। वह कुछ हद तक संदिग्ध था, he was somewhat doubtful. संदिग्ध यानी कि डाउटफुल, जो कि कोई चीज पूछी जाए और सही तरीके से जवाब न मिल पाए तो वहां पर कहते हैं कि समवॉट जो है वो डाउटफुल था, वह कुछ हद तक संदिग्ध था, he was somewhat doubtful. Equally यानी कि समान रूप से या ठीक वैसा ही। इक्वली जो समानता को दिखाता हो, समान रूप से एक चीज की बात की जाती हो, वहां पर इस्तेमाल करेंगे इक्वली का। केक को समान रूप से बांट ले, शेयर द केक इक्वली, मतलब केक को क्या करना है, अच्छे से टुकड़ों में काटना है और समान तरीके से टुकड़ों में काट करके बांट लेना है। बढ़ते हैं आगे, पर्सनली यानी कि व्यक्तिगत रूप से या निजी तौर पर।
जब आप अपनी बात करें या अपने से बिल्कुल क्लोज पर्सनल आप बात करें तो वहां पर आप कर सकते हैं व्यक्तिगत रूप से। आप जब इस्तेमाल करते हैं तो इस्तेमाल करेंगे शब्द पर्सनली का। जैसे मैं उन्हें व्यक्तिगत रूप से जानता हूं, I know him personally. मैं उन्हें व्यक्तिगत रूप से जानता हूं, I know him personally. बढ़ते हैं आगे, रेगुलरली अगला शब्द है जहां पर इस्तेमाल होता है नियमित तौर पर या नियमित रूप से, वहां पर अनुवाद करते वक्त आप इस्तेमाल करेंगे शब्द रेगुलरली का। जैसे हम नियमित रूप से व्यायाम करते हैं, अगर आप नहीं करते तो आपको जरूर करना चाहिए। हम नियमित रूप से व्यायाम करते हैं, वी एक्सरसाइज रेगुलरली। हम नियमित रूप से व्यायाम करते हैं, वी एक्सरसाइज रेगुलरली। बढ़ते हैं आगे, बेसिकली यानी कि मूलतः या मूल रूप से। बेसिकली मूलतः या मूल रूप से। वह मूल रूप से एक अच्छा बच्चा है, he is basically a nice kid. वह मूल रूप से एक अच्छा बच्चा है, he is basically a nice kid. Anyway वैसे भी या किसी ना किसी प्रकार से, मतलब कोई चीज होती है ना जो हो जाती है बस कैसे भी करके, वैसे भी यानी कि एनी वे। हम वैसे भी जाएंगे, we will go anyway. हम वैसे भी जाएंगे, we will go anyway. Automatically यानी कि खुद ब खुद या अपने आप। ऑटोमेटिकली खुद ब खुद या अपने आप। दरवाजा खुद ब खुद खुल गया, द डोर ओपन्ड ऑटोमेटिकली. दरवाजा खुद ब खुद खुल गया, the door opened automatically. Deeply गहराई से, गंभीरतापूर्वक या गहरे तौर पर। इस्तेमाल करेंगे शब्द डीपली का। वह गहरे सदमे में है, he is deeply in shock. वह गहरे सदमे में है, he is deeply in shock. बढ़ते हैं आगे, निश्चित तौर पर, निश्चित रूप से या जरूर। इस्तेमाल करेंगे शब्द डेफिनेटली का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द डेफिनेटली का। निश्चित रूप से बारिश होगी, it will definitely rain. निश्चित रूप से बारिश होगी, it will definitely rain. जानबूझकर यानी कि डेलिबरेटली, जानबूझकर यानी कि डेलिबरेटली। उसने ऐसा जानबूझकर किया, he did it deliberately. उसने ऐसा जानबूझकर किया, he did it deliberately. Hardly यानी कि मुश्किल से ही कभी या मुश्किल से कभी।
हार्डली इस्तेमाल करेंगे। वह मुश्किल से वहां जाते हैं, ही हार्डली गोज there. वह मुश्किल से वहां जाते हैं, he hardly goes there. Clearly स्पष्ट रूप से, क्लियरली यानी कि स्पष्ट रूप से या स्पष्टतः, जैसे स्पष्ट रूप से कहो, स्पीक क्लियरली, स्पष्ट रूप से कहो, स्पष्ट रूप से बात करो, स्पीक क्लियरली। एवरीवेयर हर तरफ, हर जगह, इस्तेमाल करेंगे शब्द एवरीवेयर का। हमने हर जगह खोजा, वी सर्च्ड एवरीवेयर। हमने हर जगह खोजा, वी सर्च्ड एवरीवेयर। ऑलवेज यानी कि हमेशा, ऑलवेज इस्तेमाल करेंगे हमेशा, वो हमेशा आता है, ही ऑलवेज कम्स, वह हमेशा आता है, ही ऑलवेज कम्स। एनीवन यानी कि कोई भी, एनीवन यानी कि कोई भी, कोई भी अंग्रेजी बोल सकता है, एनीवन कैन स्पीक इंग्लिश। जी हाँ, आप भी बोल सकते हैं, इसीलिए तो क्लास आप कर रहे हैं। So anyone can speak English, कोई भी अंग्रेजी बोल सकता है, एनीवन कैन स्पीक इंग्लिश। ताकि यानी कि सो that, ताकि यानी कि सो that, ताकि आप सीख सकें, so that you could learn, ताकि आप सीख सकें, so that you could learn. Usually आमतौर पर, कहते हैं ना आमतौर पर मैं वहां नहीं जाता या आमतौर पर मैं वहीं जाता हूं, इस्तेमाल करेंगे शब्द यूजुअली का। जैसे आमतौर पर मैं छह बजे उठता हूं, I usually wake up at six, I usually wake up at six. Often यानी कि अक्सर, ऑफन इस्तेमाल करेंगे शब्द अक्सर का, वह अक्सर देर से आता है, ही ऑफन कम्स लेट, वह अक्सर देर से आता है, ही ऑफन कम्स लेट। बढ़ते हैं आगे, तथापि या तब भी इस्तेमाल होगा शब्द हाउ एवर का। किसका इस्तेमाल होगा? इस्तेमाल होगा हाउ एवर का। कार्यक्रम छोटा था तब भी अच्छा था, the programme was short however it was good. The programme was short however it was good. So ये थी आज की क्लास और इसी शब्द के साथ हमने ख़त्म की आज की क्लास। आज की क्लास में हमने ढेर सारे शब्दों को सीखा, हमने जाना कि कैसे आम जिंदगी में जिन शब्दों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं हिंदी में, उनका इस्तेमाल आप अंग्रेजी में कैसे कर सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। ये सारे शब्दों को क्या करना है आपको, इन सारे शब्दों को करना है कंठस्थ। जी हाँ, एक बार में आप पांच शब्द उठाइए और पांचों शब्दों को आप याद करिए उनके अर्थ के साथ, उनके एग्जाम्पल के अर्थ के साथ। जी हाँ, आप किस, कितने शब्दों को याद करते हैं उनकी मीनिंग के साथ, ये जितना इंपॉर्टेंट है, साथ ही ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपने याद तो कर लिया शब्द, उसका अर्थ भी याद कर लिया, पर इस्तेमाल अगर आपने नहीं सीखा तो भाई समस्या हो सकती है, फिर आपको अपनी ही मेहनत व्यर्थ नजर आएगी। जी हाँ, इसी के लिए एग्जाम्पल्स मैं हमेशा अपनी क्लास में एग्जाम्पल्स ज़रूर से ज़रूर देती हूँ ताकि आपको वर्ड के मतलब के साथ साथ उसके यूजेज का भी पता चले। तो इस क्लास में जो भी शब्दों को आपने सीखा है, आपको क्या करना है, आपको इन सारे शब्दों को याद करना है, इनका मीनिंग याद करना है, इनसे जुड़े हुए उदाहरण भी याद करने हैं, साथ ही और नए उदाहरण को बनाना है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। तो भाई क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। क्लास पसंद आई है ना, क्लास को करिए लाइक, करिए शेयर, चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही क्लासेस यहाँ पर रोज आती हैं जहाँ पर आप सीख सकते हैं डेली डोज अपनी अंग्रेजी का, जिससे आप सीख सकते हैं रोज अंग्रेजी बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो अगर आपको करनी है फ्री स्पोकन इंग्लिश के कोर्स घर बैठे, वो भी मात्र पंद्रह दिनों में, तो basic plus spoken English course आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकती है। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इस टेलीग्राम नंबर पर मैसेज करना है कि मुझे बेसिक प्लस कोर्स और उसकी ई बुक की लिंक चाहिए, तो हमारे प्रतिनिधि द्वारा आपको ये लिंक जो है वो भेज दी जाएगी। इसके साथ ही अगर आप करना चाहते हैं मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स, तो इसके लिए भी आपको टेलीग्राम पर जो है कॉन्टैक्ट करना होगा कि मुझे मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स और उसकी ई बुक चाहिए, तो इसकी लिंक भी आपको हमारे प्रतिनिधि द्वारा भेज दी जाएगी। टेलीग्राम पर कैसे आना है, टेलीग्राम पर सर्च करेंगे लिख करके बी बैंकर, वहां पर हम लोग आपको मिलेंगे बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से। याद रखना है सत्रह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और इसी चैनल पर जुड़ना है क्योंकि यही ऑथेंटिक, यही ऑफिशियल चैनल है। इसके अलावा आप इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, इस नंबर के जरिए आ सकते हैं, दोनों ही सूरतों में आपको जो है हमारे प्रतिनिधि द्वारा बता दिया जाएगा कि आपको ऐसे ज्वाइन करना है। आप क्योंकि ऑफिशियल पेज पर लैंड होते हैं तो वहां पर आपको ज्वाइन बटन मिलेगा जहां पर आप ज्वाइन करके क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। आपको वहां पर मिल सकती है हमारी तीनों किताबों की अपडेट्स। इसके अलावा हमारी प्रीमियम जो पेड कोर्सेज हैं उनके बारे में जानकारी, जैसे कि है प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स। ये तीनों ही एक्सक्लूसिवली पेड कोर्सेज है जहां पर आपको पेड कोर्स के जैसे फैसिलिटीज मिलती है, जहां पर आपको डाउट क्लासेस दी जाती हैं, आपको नोट्स दिए जाते हैं हर क्लास के, आपको होमवर्क दिया जाता है, आपका होमवर्क को चेक किया जाता है, गलत होने पर आपको बताया जाता है कि भाई आपका होमवर्क गलत है। ये सारी ही चीज़ें आपको पेड कोर्सेज में मिलती हैं। तो आप अगर पेड कोर्स करना चाहें तो ज़रूर से ज़रूर आप जो है टेलीग्राम पर पता कर लें कि अगली बैच इसकी कब शुरू हो रही है। इसके अलावा इन केस आप फ्री कोर्स करना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी बेसिक प्लस कोर्स और मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स। इसके अलावा ढेरों फ्री कोर्सेज करा रखे हैं, तो उनके लिए भी आपको टेलीग्राम पर आना होगा और पता करना होगा कि वो कोर्स आपको कैसे मिल सकती है।
सारी ही सूरतों में आप जब भी टेलीग्राम पर मैसेज करें, इस बात का ध्यान रखें कि हमारी ओर से रिप्लाई मिलने में आपको लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त जो है वो लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.